स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से xp classes में मैं चेतन प्रताब आज आपके लिए लेकर आया हूँ कच्छा बारा हिंदी साहित के students के लिए बहुत ही महत्मूर वीडियो और इस वीडियो में मैं आपको important questions जो हो सकते हैं जहां से फसने की पूरी-पूरी संभावना है लगबग पूरी संभावना है वो सारे questions मैं यहां आपको discuss करूँगा बताऊँगा कहां से क्या important है तो यह वीडियो आपको पूरा देखना है complete last तक त्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुत ही important होने बाला है यहां में chapter wise कि chapter से क्या important है वो आप इस वीडियो में देख सकते हैं और उसको तयार कर सकते हैं exam के लिए तो वीडियो को last तक पूरा देखना है complete बीच में skip नहीं करना है ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं और यदि आपने अभी तक xp classes app को play store से डाउनलोड नहीं किया है ज़रूर करें वहां पर आपको paid course मिल जाएंगे जिनको purchase करके आप अपनी तयारी को और बहतर कर सकते हैं तो चलिए अब शुरू करते हैं अब जो गद्द में हैं आपके गद्द में जो chapter है वो total आपके पांच chapter आने हैं जैसी कि आप लोग जानते हैं ठीक उन पांच chapter में जो आपका पहला chapter है जो गद्द की जो पांच chapter है जिनमें आप पांच नहीं चार chapter actually में आने हैं तो जो चार में जो पहला chapter है राष्ट का श्वरूप उसमें से आपको गदांस में पूछा जाएगा कि एक गदांस दे दिये जाएगा उसके अंतरगत questions के answer देने है तो मैं यहां बताऊँगा कौन सा गदांस important है आपके लिए ठीक तो उनको समझे तो इस chapter से भूमी पर बसने वाले बसने वाला जन और जन की संस्कृ ये वाला पूरा गदांस बहुत ही most है अक्सर पूछा जाता है तो इसके अंतरगत ये questions है आप इन questions को तयार कर लिजेगा बहुत important question है ठीक और इसी तरीके से questions आएंगे अक्सर रेखांकित अंस की व्याख्या बोली जाती है तो रेखांकित अंस की व्याख्या आपको पूछनी होगी रेखांके तन से ये कहलाता है जो underline है ठीक अब इसी chapter में और कौन सा है जो important है तो मात्र भूमी पर निवास करने वाले मनुष्य राष्ट का दूसरा अंग है यहां से लेके राष्ट निर्मार के अंकुर उत्पन होते हैं तो इसके अंतरगत ये question है ये important ह ठीक तो ये आप इसमें तयार कीजेगा अब इसके बाद इसी chapter में जन का प्रवाहय अनंध होता है ये गद बहुत पूछा जाता है ठीक ये कहा तक है अनेक घाटों का निर्मार करना होता है तो इसके अंतरगत ये question है ध्यान दे इसको आगे देखें अब इसके बाद इसी chapter में राष्ट का तीसरा अंग जन की संस्कृति है कभी कवार ये भी होता है जैसे मैंने इतना बड़ा सेंट बोला आपको तयार करने को कभी कवार इसके छोटी छोटी रूप को भी दे देते हैं जैसे राष्ट का तीसरा अंग से लेके संग्या संस्कृति यहां तक संग् और ये राष्ट का सुरूप चैनल में पड़ा है चेप्टर आप डालेंगे एक्सपी क्लासे डालेंगे पीछे सर्च करेंगे मिल जाएगा आपको ठीक आगे देखें अब इसी में एक और है साहित कला नित से लेकर राष्ट के लिए स्वास्त कर इसके अंतरगत कोश्चन ये हैं ये भी इंपोर्टेंट है बहुत ठीक अब आगे बढ़ते हैं अब ये बहुत ये भी पूछा जाता है बहुत धरती माताई कोक में जो अमूली निधियां भरी पड़ी है यहां से लेके कहां तक आवश्चक है तक देखो इनको पढ़ना नहीं है आप कहोगी कि सर आप तो बहुत सारे दे रहे हैं तो समझो जरा ये आप इनको रटना नहीं है बलकि इनको समझना है अगर आपने अच्छे समझ लिया चैप्टर आप पढ़ेंगे चैनल में पढ़ा है अगर देखेंगे उससे फिर कोश्चन करने बैठेंगे तो बहुत इजरी आजाम से आपको आजाएगा तो मैंने मोश्ट मोश्ट बता दी इन पर विसेश फोकस करना है वैसे तो आप चाहें तो विसेश रूप से पूरे चैप्टर को अच्छे से पढ़ना है एक बार लेकिन फोकस इन पर ज्यादा करना है ठीक तो इसके अंतर गती ये कोश्चन है अब आत करते हैं अशोग के फूल में क्या important है तो पहला ये बहुत पूछा जाता है भारती साहित में और इसलिए भी क्यूंकि इसमें ये तै नहीं कर बाता है student कि कहां से एक चलिए कि कई बार confusion हो जाता है तो इसमें कई ऐसे words हैं जो इसका जिससे पता चलता है कि अशोग के फूल है इस शेप्टर में तो मुझे मानव की दुर्दम निर्मम धारा की हजारों वर्सों का रूप साप दिखाई दे रहा है ये वाला बहुत आता है ठीक तो इसको लाश्ट तक है हजम करने के बाद भी पवित तो इसके अंतरगत ये कोश्चन है देखो बेटा ये कोश्चन को आपको रटना नहीं है जो ये कोश्चन है आप पैसेज को पढ़ोगे कोश्चन का आंसर खोजनी कोश्चिस करोगे आपको 100% बनेगा बहुत अच्छे से बनेगा कोई इसमें दोहरा नहीं है ठीक है आगे देखिए इसके बाद असोग को जो समान समान कालिदास से मिला है यहां से लेके कंदो पर से ही फूट उठता था यहां तक बहुत इंपोटेंट है इसके ये कोश्चन है ध्यान दीजिगा अब इसके बाद अगला जो चैप्टर है अगला जो इसमें है गद में असोग कबरक्ष जितना भी मनुहर है जितना भी रहस्मय हो जितना भी अलंक हम भी मिट गई और इसके अंतरगत ये कोश्चन देखो बेटा इतने सारे कोश्चन नहीं आएंगे ध्यान रखना आप सोचो कि इतने सारे इसमें कोश्चन दिये पूरे आजाएंगे नहीं कुछ कोश्चन आएंगे तो इस गद के अंतरगत इस पैरग्राप के अंतरगत जो कुश्चन बन सकते हैं उसमें सारे दिया, आपको सारे समझना है तैयार करना है आप भासा और आधनिक्ता प्रोफेसर जी संदरेटी ठीक, भासा और आधनिक्तब प्रोफेसर जी संदरेटी इसके इन में ये वाला पैसिज बहुत आता है रमनीता और नितिनूतंता अन्यो नास्रित है ये से लेके एक सत्त माध्यम तक इसके अंतरगत ये कोश्चन है ठीक है और फिर इसके बाद दूसरा है जो बहुत आता है भासा की एक साधान एकाई सब्द है यहां से लेके आवशक्ता प्रतीत होती है तक इसके अंतरगत ये कोश्चन है आगे देखें अब इसके बाद क्योंकि ये इसलिए इंपोर्टेंट है ये चेप्टर क्योंकि इसमें थोड़ा बहुत समझने को ऐसा है कि थोड़ा कठिन लगता है हलका सा लेकिन वो है नहीं एक्चुलि में जब आप बहुत अच्छे समझोगे तो नहीं कठिन जाएगा फिर इसके बाद उपर ये तो गद्दांस का संदर मतलब इसके अंतरगत ही ये कोश्चन है ये आपको नए सब्द नए मुहाबरे नए रीतियों के प्रयोग से ये वाला गद्द भी इंपोटेंट है आगे देखिए अब इसके बाद है ये नवीनी करण कितना भी प्रिसस्त कार क्यों नहुआ हुआ हो इसके अंतरगत कोश्चन हाला कि मैंने नहीं दिये लेकिन आप इसको तयार करोगे तो जो भी कोश्चन आएंगे वो आपसे बन जाएंगे इसके बाद है अगला जो चैप्टर है हम और हमारा आदर्स तेजस्वी मन के संपादित अंस ये नॉक्टर एपी जी अब्दुलकलाम की बुक तेजस्वी मन से संपादित है ठीक तो इसमें ये बहुत इंपोटेंट है इससे बहुत आता है ये समझे तो इसमें जो पहला ह मैं यह नहीं मानता की यहां से लेके आपके यकीन से ही परे इसके अंतरगत ये कोश्चन है इसको तयार करना है आपको इसके बाद इसी मैं इसी चैप्टर से जो कुछ भी हम इस संसार में देखते हैं यहां से लेके गेर आध्यात्मिक बात नहीं है इसके कोश्चन आपको देखने हैं ठीक इसके बाद देखो जरा इसके बाद है आपका नियून्तम में गुजारा करने और जीवन बिताने से लेके कहा तक गुरगान करना अलग बाते हैं ये पूरा लाश तक आपको इसके कोश्चन है ये तैयार करना है इसके बाद इसके बाद आपको बिक्षे देशों की सम्रद्धी के पीछे कोई रहस्य नहीं छिपाए यहां से लेके अकांग्छाओं के अनुरूप यह कुश्चन से इसके यह तयार करने हैं आपको अब इसका है हमारी युवा सक्ति संपर कायम करने में करने के मेरे फैसले का आधार यह भी रहा है से लेके खुश्यों का प्रिसार कर सकेंगी यहां तक यह इसके कुश्चन से यह तयार करने हैं अब इसके अंतरकत और यह बहुत इंपोटेंट है यह वाला जो सारे बता रहा हूँ यह सारे इंपोटेंट है ये तयार करने हैं आपको, मैं खास तोर से योबा छात्रों से ही क्यों मिलता हूँ ये से लेके ग्यानवान नागरिक भी बन सकेंगे यहां तक, पूरा इंपोर्टेंट है ये इसके कोश्चन से ध्यान दीजीगा, आगे देखें अब इसके बाद है ये गद्य का पूर्शन हो गया अब आया काब बे, तो काब में जो जो चैप्टर आपके आने हैं साहित नहीं सामान नहीं हिंदी बालों के लिए उनको मैं चैप्टर 22 बताते जा रहा हूँ कौन सा पद इंपोर्टेंट ही ये तयार करना है तो पहला है जो उद्या सिंग उपाद्या हरियोद का पबंदूत का, इससे ये बैठी खिनना यकद बस, यहां से कुश्चन ये बहुत पूशा जाता है, और काल की कुरूरता तक, इसके अंतरगत ये कुश्चन है, ध्यान दीजिए एक बार अगर अर्थ अच्छे से आता है और इस चैप्टर सारी चैनल में पढ़े हैं तो आप इन कुश्चन के अंतरगत आंसर बहुत आसानी से दे सकते हो, बिना किसी परिशानी के, ठीक आगे देखें, अब इसी में जो प्यारे मन्जूपवन वाटिका में खड़े हों, से लेकर आँखों को ब्रह विदुरा पारी में बोरती है, इसके अंतरगत ये कुश्चन से ठीक है, ये इंपोटेंट है, इसके बाद अब आगे देखो जरा, आप टिक भी लगाते जाएं अपने उसमें, और इनको तैयार कर लें, इसके बाद साचे ढ़ाला सकल बबु है दिव शौंदर ये शाली कि साचे में ढ़ाला जो सकल बबु, बबबु माने सरीर जो पूरा जो सरीर है वो दिव शौंदर ये शाली है, ठीक समझ गए, ये वाला पद इंपोटेंट है तो इसके अंतर गत ये कोश्चन है ठीक मैं बार बार कहता हूँ, यहां मेरा उद्देश ये नहीं है, कि आपको सीमित कर देना, अगर आपको पूरा चैप्टर तयार है तो बहुत अच्छी बात है और नहीं है, तो इन पर बिसेश फोकस कर लें, बैसे तो चैप्टर बाइस अच्छे से तयार करें, पढ़ने वाला च्छात्र वही है, जो पूरा तयार करें, अच्छे से लेकिन मोश्ट हैं ये इन पर बिसेश फोकस करना है अब नीले फूले कमल दलकी से लेकर सक्ती की पेटिका तक कलब करसी, ये वाला आपको पूरा करना है, है ना, कलब करसी सक्ती की पेटिका, इसके बाद आप कह कही कि अनुताप में कौन कौन इंप्रोटेंट है जो आते हैं, पहला है, हे भरत सकानेज विश्वासी यहां तक, ये पूरा इंप्रोटेंट है, द्यान दीजिगा ठेक, इसके बाद आगे देखें बैठी थी अचल तथापी अशंख तरंगा वह सिंगी अब थी हाहा गौम की गंगा से लेकर कौन सा पत यहां तक, ये बहुत इंप्रोटेंट है इसके अंदर गत ये कोश्चन से हो, ठीक अब आगे देखें ये बहुत आता है जल पंजर गत अरे अब अरे अधीर अभागे से लेकर प्लाज तक, इसके बाद इसके जो कोश्चन से हो ये हैं ठीक, अब आगे देखें जरा अब जो और एक इंप्रोटेंट चैप्टर है स्रद्ध मनू जैसे अंकर पिसाज जी का इसमें ये पहला वाला पद नील परिधान बीच इसके ये कोश्चन है ठीक, इसके बाद आगे है ये तुम एक तुम ये विस्तित बुखंड ये वाला से लेके आत्मिस्वार विस्तार तक इसके ये कोश्चन से इसके बाद दुख की पिछली रजनी बीच बिक्सता सुक्का नवल प्रबाद से लेके कहां तक, कभी मत जाओ इसको भूल ये इसके कोश्चन है देखो इतने सारे कोश्चन है तो जरू नहीं यही पूरे आ जाएंगे कुछ इसमें से आएंगे ठीक, आगे देखें सक्ती के विद्योत कन ये लाश्ट वाला है लगवग ठीक, तो इसके दरगत ये कोश्चन है विजय नहीं मानोता हो जाए ठीक, और ये और क्या ये है तुम सुनते नहीं विद्याता का मंगल बर्दान ये से लेके खिची आवेगी सकल सम्रती यहां तक, ये इंपोटेंट है ठीक है तो ये इसके कोश्चन से इसके बाद आगे चलो समर्पनलो, सेवा का सार ये भी बहुत इंपोटेंट है ठीक, इसके अंतरगत ये कोश्चन से ठीक, ये पूरे अब इसके बाद नौका बेहार ये पंत जी का है जो बहुत ही इंपोटेंट है और ये थोड़ा टफ भी है इसका भी चैनल में वीडियो अपलोड है आप देख सकते हैं ठीक, जो जो लगती नाव पार से लेकर करता मुझको अमरत्त दान ये लाश्ट वाला है, ये बहुत आता है इसके अंतरगत जो कोश्चन से हैं हालाई कोश्चन स मैंने नहीं लिखे ठीक, नहीं दिये इसमें कोई दिककत दी, लेकर आप तयार कीजिएगा बहुत इंपर्टेंड सांत सिनिक जो तिशना उजवल से लेकर है कहा तक सिम्टी है, वर्तुल मिर्दुल लहर ये बहुत आता है, अब जरूरी नहीं है ये इतना बड़ा पैसे जा जाए छोटा भी आ सकता है, इसका आधा भी आ सकता है ठीक, ध्यान दीजिगा इसके अंतरगत ये सारी कोश्चन से फिर आगे देखें चांदनी रात का प्रथम पहर हम चले नाव लेकर सत्वर से लेकर बैभाश्वपने सघंतक, ये बहुत इंपोटेंट है इसके अंतरगत ये कोश्चन से ठीक, आगे देखें अब इसके बाद है बापू के प्रती ये बहुत इंपोटेंट है चैप्टर ये आना है आपका, तो इसमें ये वाला पद बहुत इंपोटेंट तुम मान सहीन, तुम रखती हीन से लेकर भावी की संस्कृती शमाशीन, इसके अंतरगत ये कोश्चन है, अब आगे देखें जरा, अब एक और इसका कारा थी बिगत संस्कृती से लेकर, जै ग्यान जोती तुमको प्रणाम, ये बहुत इंपोटेंट है पहला वाला बहुत पूछा जाते है, चिर सजग आखें उनी दी, ये वाला पद इसके अंतरगत ये कोश्चन अब इसके बाद दूसरा गीत है यही गीत, कहना ठंडी सांस में भूल वह जलती कहानी से लेकर, ये वाला बहुत इंपोटेंट, तो इस गीत में ये दो पद बहुत आते हैं, ये इसके कोश्चन हो गए, अब दूसरा गीत है दूसरे गीत में जो पहला ही पद है, पंत होने दो अपरचित, प्राण रहने दो खेला सत्विद्यतों में दीप खेला, ये बहुत इंपोटेंट है, इसके अंतरगत ये सारे कोश्चन से, अब आजाओ तीसरा गीत मैं नीर भरी दुख की विदली इसका जो पहला है, ठीक पद, वो बहुत इंपोटेंट है, ये इसके कोश्चन से इसके बाद, इसके बाद दिनकर जी का अभिनव मनुष्च ये बहुत अच्छा है, ये चैप्टर भी मैं करा चुका हूँ सारे गद्य काप संस्कित पूरा है लगबग, चैनल में तो यह लगु ग्रै भूमी मंडल ब्यों में है संकीन से लेके ग्यान का विज्यान का आलोग का आगार तो इसके अंतरगत ये questions ठीक, अब जरूर नहीं है question आप यही ना सोच के जाएंगे यही question आएंगे इसके अंतरगत हो सकता अपने आपसे ही बना के दे दे लेकिन यदि अर्थ हमें आता है निकालना और तयार है तो हम पूरा कर सकते ठीक आगे देखिए इसके बाद दूसरा है सावधान मनुष ये अंतिम पद है इस chapter का ठीक तो ये बहुत important है फिर इसके बाद है सच्चिदानन्द हीरानन्द वातसयाईन अग्य जी का जो हिरोश्मा है इसमें पहला वाला जो है पहला नहीं है बीच का है छाया है मानव जनकी से लेकर द्रश शोक लेने वाली तो फैरी इसके अंतरगत ये question है ठीक अब इसमें और देखें मानव का रचा हुआ सूरज से लेकर मानव की साखी ये अंतिमपत है तो इसके अंतरगत ये questions है आपके ठीक और इसके अंतरगत questions ये है ठीक आगे देखें अब आजाओ Sanskrit में तो Sanskrit में जो जो chapter आने है उनके मैंने important questions ले रखें हैं अब Sanskrit में आपका Sanskrit में क्या होता है जब जो chapter का हमें अर्थ लिखना होता है जैसे chapter होता है माने उसका Hindi में आपको अनुबाद करना पड़ता है Sanskrit का जो पेरा दिया होता है उसका अनुबाद करना पड़ता है तो उसके अंतरगत दो portion आते हैं एक आता है गद्य portion एक आता है काब्य portion ठीक तो काब्य portion में तो जो आपका सुभासित रतनानी chapter है वो आप पूरा तयार कीजिएगा ठीक उसमें से जरूर फशेगा अत्वा में आता है और इसके अलाबा जितने chapter में स्लोक दिये हैं जैसे एक महामना मालवी में स्लोक दिया है जैन्ती ते महाभागा और एक दिया है जातक कथा में स्लोक तो ये दौनों स्लोक और पूरा सुभा से तरतनानी ये कंप्लीट कर लीजिगा तो समझी आपका जो पद्य पूर्शन आता है संस्कृत में अनुबाद के लिए वो आपसे बन जाएगा इसके बाद जो गद्ध आता है उसमें मैंने कुछ इंप्रोटेंट लिये हैं जैसे आत्मा के यो सर्वग के से मैंने लिया है याग वलक अवाच अर ना वारे मैत्रेही से लेके इदम सर्वं बिदितम भवती इस ये बाला बहुत इंप्रोटेंट है इसके अलाबा अब जो अगला चैप्टर है संस्क्रिक भासाया महत्तो इसमें क्या इंप्रोटेंट है इसमें इंप्रोटेंट है धन्यो अयम भारत देशा हसे लेके संस्कृतम नाम देवी वागन वाख्याता महर सी भी ये इंप्रोटेंट है इनकी व्याख्या नहीं इनका अनुवाद बहुत अच्छे से तरियार करना है इसके बाद संस्कित साहित तश्ष से लेकर आदी कवी वालमी की महारसी व्यासा कवी कुल गुरू काली दासा अन्य से लेकर भारत मातु स्वाथ ये और है भी नीचे ये है गीरवाण भारती इती तक ये बहुत इंपोटेंट है अब इसके बाद जो अगला चेप्टर है जातक कथा जातक कथा में आपका बैसे तो इसमें एक इसलोग है नामे रोच तमभध्रम वो इसलोग पूरा तयार कर लिजिगा फसने का चांस होता है उलूग जातकम में पहला ये बहुत इंपोटेंट है अतीते पर थमकल पर ये अक्सर आता है और इसके अलाबा मैंने इसमें यही केवल लिया हुआ है क्योंकि यही अक्सर पूछा जाता है ठीक आगे देखें महा मना मालविया इस चैप्टर ये चैप्टर बहुत इंपोटेंट है ठीक तो पूरे चैप्टर मेरे साब से तयार कीजेगा इसका आप ठीक तो इसमें जो दूसरा है महा पुर्षा लौकिक प्रलोविनेशु बद्धा से लेकर देश शेवा बितम नात्यजित की महा पुर्षा लौकिक प्रलोविनेशु बद्धा नियत लक्षान कदापी भ्रश्यंती से लेकर कहां तक देश शेवा नात्यज तक ये बहुत इंपोटेंट है तो महा पुर् में एक स्लोख है जयन्तित्य महाभागा, जन्सेवा परायना, ये वाला स्लोख पूरा तैयार करना है आपको, अब इसके बाद पंच्छील सिध्धानत में क्या important है, देखें, तो पंच्छील सिध्धानत में आपका बहुत योगे, ये वाला बहुत आता है ये वंचावेवस्ता कभी कवार ये जैसे मैंने इत्ता बूर बड़ा पूरा दे दिया हो सकते है यहां तक पूछ ले और हो सकता है यहां से लेकर यहां तक दे दे यह भी हो सकता है ठीक आगे देखें अब यह हो गया अब इसके अलावा इसके चेप्टर हैं उन में से क्या इंपोटेंट है तो मेरे हिसाब से तो ये तीन इंपोटेंट है इनको आप कर लीजिगा वास्दियो सरणकवाल बहुत इंपोटेंट है हजाई परसाद अबेदी और डॉक्टर एपी जी अब्दुलकलाम तो बहुत ही जादा तो बैसे ये तीन इंपोटेंट पहली चीश्त तो मादे भर्मा को करऊंगा क्यों क्योंकि एक मात लेड़ी है जो है मतला आप किस लेवस में तो ये तो चान से बहुत ज़यादा नहीं की इसके लाबा अब इसके अलाबा थोड़ा डिसकस करते हैं इसको तो समझे जराब अब इसके लाबा क्या discuss करना अब बहुत सारी चीज़ें जो अन हैं जो आती हैं ठीक जो अन हैं बहुत सारी चीज़ें जो आती हैं पहली सबसे पहली चीज जो आपका गद्य से गद्य से भी आता है और पद्य से भी आता है यानि गद्य से और पद्य से एक एक नमबर की रचनाय पूछी जात होता है यह आपको बरावर इसकी तयारी चल लेए एकस्पी क्लासेस में वह आप तयार करें वहां से ठीक इसके अलाबा आप और अगर आगे बढ़ते हैं तो और क्या-क्या आता है जो आपके लिए इंपोर्टेंट है उस पर डिसकस कर लेते हैं ठीक पहले तो यह समझे कहानी आती है कहानी के माध्यम से कथानक लिखने को बोलता है तो कहानी में आप पंचलाइट और बहादूर यह दौनों तयार करने परियाप थे मेरे साब से ठीक ठीक है इसके बाद इसके बाद जो है व मुक्तियग किसी कहां सिर्वन कुमार सत्त की जीत यह लग-लग होता है तो इसमें क्या होता है कभी कवार खंड काब के अधार पंड जो नायक होता है उसका चरिचित्रन पूछ लेता है या कथानक का विवरण या उसका महत्त पूछ लेता है या सारांस पूछ लेता है कथ को तयार करने ही, देखो एक एक नममर के जो कुश्शन है वो आपको बहुत अच्छे तयार करने ही इसके अलावा, जो grammar portion है जिसमें हिंदी की सब्धावली आती है जैसे महाबरे हो गया, तो यह आपको तयार करने ही, यह आपको ही तयार करने ही फिर इसके बाद संदी विच्षित सब्द दे दिये जाएगा कहा जाएगा संदी विच्षित लिखो है ना तो वो चीज आपको खुद तयार करने है इसके अलाबा बिभक्ती और बचन जैसे जगत हो गया है ना इन सब चीजों के बिभक्ती और बचन लिखने को आते हैं इस टाइब से तो यह आपको तयार करने है इसके अलावा क्या होता है कि आपको आएगा एक आर्थी अनेक आर्थी सब्ड जैसे पुछे जाएगा एक सब्ड देदी जाएगा उसके दो अर्थ लिखिए तो option में वो रहेगा यानि अनेक आर्थी सब्ड टाइब करे वो भी आ sentence दे दिये जाएगा और कहा जाएगा इसको सही इसको सिलेक्ट करके बताओ कि कौन सा sentence सही इसको लिखा है कैसे इसको मतलब सही लिखा जाएगा वो आप से पूछा जाएगा ठीक है फिर इसके बाद आपको फिर इसके बाद क्या आएगा इसके बाद आपसे फिर रस बगे और जो चीज आती हैं, रस हो गया, अलंकार हो गए, है ना, तो अलंकार में आप अपना देख लीज़ेगा, कम सकम तीन चार अलंकार जैसे यमक हो गया, सिलेश हो गया, अनुपरास उत्मा, ये कल लीजि़ेगा, complete तो इससे हो जाएगा, अब क्या होता है कि कुछ विसेश प कून है, कौन कौन से हो सकते हैं, लेकिन दो चार टाइप के आप पत्रों को सेलेक्ट कर सकते हैं, जो आपको important लगें, या आपको बताय गया हूँ कि ये important हो सकते हैं, या model paper में जिस तरीके important हो, वैसे कम सकम 5-5 पत्र, 5 application, 5 पत्र आप अच्छे से देखाईएगा, उनका pattern देख लीजिगा, बाकी पत्र देखो, पत्र में क्या होता है, कि जो चीजें, पत्र अप्लिकेशन, जो चीज पूछी जा रही, वो सामने हैं, बस उसको balance करना हमें, लिखना है कि तरीका पता हो, वो हम लिख लेते हैं, तो वो चीज आती है, फिर इसके बाद आता है आपक से के प्रकार होते हैं, कई प्रकार के निबंद आते हैं, जैसे साहितिक निबंद हो गए, विज्ञान से रिलेटर्स निबंद हो गए, समाज से संबंद, समाज की समस्याओं संबंद निबंद हो गए, यह ना, और रादिती संबंद निबंद हो गए, निबंद हो गए, त उसको अपन को करना क्या है कि पढ़ना है और बाकि उनकी heading को दिमाग में रख लेना है जो main main पांत दस आपने निवंद अगर कर लिए तो उनकी heading को दिमाग में रखना है बाकि फिर जो हो पेपर में कौन सा है कह नहीं सकते किलियर नहीं होता है कोई चीच ठीक तो जो main main आप पढ़ो उनकी heading जरूर दिमाग में रखो ठीक और ध्यान ये देना है point to point answer दिये जाता है फालतू भकवास नहीं लिखे जाती कि आप कुछ भी लिखते चले जा रहे लिखते चले आ तो ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा कैसे क्या तयार करना है कितना तयार करना है देखो मैं इस वीडियो के अंत में आपको एक विसेस बात कहना चाहता हूँ विसेस बात ये है कि ये अनुमान होता है teacher का जो हमने आपको बता दिया अनुमान है ये तो जरूर नही कि यही आ जाए इससे आगे भी आ सकता लेकिन यह most है अगर आप इतना तयार कर लेंगे तो संभाव ना है 80 से लेके 100% तक पूरा फसनेगी और अगर नहीं भी फसता है है ना तो ऐसा है नहीं कुछ ना है जरूर फसेगा इतना अगर तयार करेंगे तो एक security और security आपके अंदर आ जाएगी confidence आएगा और साथी साथ मैं एक और सलाय देना चाहूँगा सलाय यह है कि जिस chapter को तयार करें पूरा अच्छे से करें उसमें फर important ना खोजें मैंने तो business कर important बता दिया है ताकि आप इन पर business focus कर लो वैसे तयार तो पूरा chapter ही करना है लेकिन उसके लिए मैंने अभी एक वी वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जैहिंद जैह भारत बंदे मात्रम